सब कुछ खत्म करने के बाद भी नहीं सुधरे नहीं सुधरे। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है मधुलिका यूपीआरबीएल। तो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ मालती चौहान के बारे में ही, क्योंकि मालती चौहान तो इस दुनिया में नहीं है, मगर कुछ ऐसे सबूत लगे हैं उन्हीं के बारे में मैं बात करती हूँ और बात करूँगी। अर्जुन वर्मा का पता चल गया है वो कहाँ पे है, अर्जुन वर्मा क्यों नहीं दिख रहा, और साथ में राधिका जी का भी पता चला है और गोरखपुरी भौजी के कुछ बात है, कुछ चंदा भाभी ने बात की है। तो इस सभी बातों को लेके आज मैं आप लोगों से बात करूंगी। और दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो सही हो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि हम लोगों का हक है अपना अपना सुझाव। तो आप लोगों का जो समझ में आए प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika U P R B L। आज मैं बात कर रही हूँ मालती चौहान के बारे में और साथ में विष्णु राज के बारे में। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, मालती चौहान को गए लगभग दो मंथ होने वाले हैं, क्योंकि आज है चौदह जनवरी और मालती चौहान तेईस नवंबर को इस दुनिया से अलविदा करके चली गई थी। हम सभी को छोड़ के चली गई थी इस दुनिया से, मगर आज दो मंथ होने वाले हैं। जितना इस केस को हम लोग कमज़ोर समझते थे, उतना ही इस केस में दिन का दिन आए दिन एक नए नए खुलासे हो रहे हैं, नए नए एक नई नई कहानियां हैं, नई नई गुत्थियां सुलझाने के लिए। तो दोस्तों प्लीज़, बच्चे बाहर खेल रहे हैं, थोड़ा सा इग्नोर करना और बात करते हैं मालती चौहान के असली कातिल कौन है और मालती चौहान के साथ उस रात ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से मालती चौहान इस दुनिया से चली गई। ये सारी बातों का खुलासा अब एक एक करके आ, हो रहा है, क्योंकि आपको मालूम है मालती चौहान की मौत जिस तरह हुई है, आप सभी को मालूम है कि मालती चौहान एक नॉर्मल मौत नहीं हुई है। उनकी मौत एक संदिग्ध अवस्था में उनकी लाश को पाया गया, वो एक पंखे से लटकी हुई थी, मगर लटक लटकी हुई थी सभी लोगों ने बताया, मगर लटकते हुए कोई नहीं देखा, ना उनका कोई वीडियो वहां पे दिखा और ना ही उनकी कोई पिच सामने आई। तो दोस्तों, जैसे कहा जाता है कि विष्णु राज इस समय जेल में है, विष्णु राज की बेल होनी थी, विष्णु राज की बेल जो होनी थी, कहा जा रहा है कि उनकी दो दो तीन दिन पहले उनकी बेल होनी थी, बट उनकी बेल नहीं हो पाई। उनके घर वालों को बहुत आस थी कि उनकी बेल हो जाएगी और विष्णु राज घर वापस आ जाएंगे सही सलामत वापस, क्योंकि जब बेल हो जाएगी तो विष्णु राज भी यूट्यूब पे काम करेगा और उनकी अर्निंग शुरू होगी। क्योंकि कहते हैं ना, पैसा कितना भी हो, कोठी में बहुत ज़्यादा पैसा और रोज रोज निकालेंगे तो कम होगा और उसी कोठी में अगर एक एक रुपया डालेंगे तो रोज रोज बढ़ेगा। तो बात यही होती है कि विष्णु राज के मतलब विष्णु राज आज लगभग दो मंथ होने वाले हैं, जब से मालती जी गई थी तब से विष्णु राज को कोई वीडियो नहीं आए। हाँ, बल्कि विष्णु राज के जो भाई हैं महादेव, वो वीडियो चला रहे हैं। और दोस्तों कहा जा रहा है जो अमरनाथ है, अमरनाथ ने जितना मालती के अकाउंट का पैसा था, जितना मालती के जो मालती काम करती थी यूट्यूब पर, उसकी जितनी अर्निंग थी वो सब अमरनाथ के पास जाती थी। अमरनाथ ने नहीं दिया, सबको बताता है कि मैं दे चुका हूँ, मगर अमरनाथ ने नहीं दिया। अमरनाथ ने वो पैसे जो हैं अपने घर को बनाने के लिए खर्च कर रहा है, ऐसा लोगों का कहना है। तो दोस्तों आप लोग बताइएगा, मालती ने जब मेहनत से पैसा कमाया तो अमरनाथ को देना चाहिए था, मगर अमरनाथ नहीं दे रहा। और दोस्तों उसके बाद आप लोगों से बता दें कि विष्णु राज की बेल नहीं हुई, विष्णु राज अब भी जेल में है, क्योंकि उसकी बेल इस वजह से नहीं हुई क्योंकि कहा जा रहा है कि उसका केस जो है अब इस तो दोस्तों आप लोगों को पता है विष्णु राज अब भी उनको बेल नहीं मिली है, विष्णु राज जेल में है, क्योंकि कहा जा रहा है कि विष्णु राज का केस जो है वो आगे बढ़ गया और विष्णु राज का अब हाई कोर्ट में केस चला गया है, जिसकी वजह से विष्णु राज को अभी जेल नहीं मिली। उनके घर वालों को काफ़ी मतलब उनको यकीन था कि विष्णु राज को जेल मिल जाए, वो विष्णु राज को बेल मिल जाएगी, बेल मिल जाएगी, पर उनकी कोई बेल नहीं हुई है। उनके केस को आगे बढ़ा दिया गया। अब कहा जा रहा कि पुलिस प्रशासन को कुछ ऐसे सबूत लगे हैं, क्योंकि मालती के जो वकील हैं उन्होंने साफ साफ बताया है कि विष्णु राज ही मेन है जो मालती की मतलब मालती की जान के पीछे जान गई है, जिसकी वजह से विष्णु राज है। और उन्होंने साफ साफ शब्दों में कहा है कि विष्णु राज ने ही किया है। अभी बल्कि मतलब अभी बल्कि ये साबित नहीं हुआ है कि विष्णु राज ने ही किया है, क्योंकि जब तक हम आप नहीं कह सकते हैं किसी को कि ये दोषी है, जब तक आगे से प्रशासन की तरफ से कोई ये खबर नहीं आती कि दोषी कौन है, तो अभी कह नहीं सकते। अभी इसमें जांच चल रही है, मगर सब लोगों का उम्मीद यही है कि बहुत जल्दी जो भी है सब सामने आएगा और मालती को न्याय मिलेगा। और दोस्तों कहा जा रहा है ये भी कि जो अर्जुन वर्मा है, अर्जुन वर्मा का पता चल गया कि अर्जुन वर्मा कहाँ है, क्योंकि वीडियो में अर्जुन वर्मा और राहुल और राधिका इन तीन लोग दिख ही नहीं रहे, मतलब वो कहाँ है कहाँ नहीं कुछ पता नहीं। मगर दोस्तों कहा जा रहा है कि अर्जुन वर्मा का पता चल गया है। अर्जुन वर्मा एक एक ऐसी जगह पे हैं जो अपने रिलेशन में ही छुपे हुए हैं, वो किसी के सामने नहीं आना चाहते, पुलिस के सामने नहीं है, जनता के सामने नहीं आना चाहते, मगर अर्जुन वर्मा का पता चल गया। तो अर्जुन वर्मा इसी वजह से सामने नहीं आते हैं कि अगर मैं आऊँगा तो, क्योंकि देखो मालती चौहान का जो फेस था एक नॉर्मल नहीं थी। मालती चौहान एक फेमस यूट्यूबर थी, उनको कौन नहीं जानता। उनके सत्तर लाख के आसपास उनके सब्सक्राइबर थे और मालती चौहान के जाने के बाद छः सात लाख सब्सक्राइबर और बढ़े, जो उनका पर्सनल चैनल था उसमें भी मिलियन के ऊपर है। तो दोस्तों इसीलिए कहा जाता है कि मालती चौहान की मौत का मतलब जितना नॉर्मल समझा जाता था उतना नॉर्मल नहीं है। मगर हाँ दोस्तों देखो कई लोगों के अब सोशल मीडिया है, कोई कुछ अपनी सोच बताता, कोई कुछ बताता, कोई कहता है इसने किया, कोई कहा इसने किया, मगर मेन सबकी नज़रिया तो यही बताती है कि मेन इसका जो दोषी हम लोग समझ रहे हैं, मेन तो विष्णु राज ही है। अगर विष्णु राज ठीक है, मालती अगर कुछ कर रही थी उल्टा सीधा, तो विष्णु राज उसके पति थे। विष्णु राज का फर्ज बनता था कि अगर मालती कुछ भी करती तो विष्णु राज सबसे पहले मालती के घर वालों को बताते, उनको बुलवाते और उनको बताते कि तुम्हारी लड़की ने ऐसा किया है, बताइए तुम्हारी लड़की के साथ क्या किया जाए। मगर विष्णु राज ने ऐसा कुछ नहीं किया और दिन का दिन उनकी जो भी छोटी छोटी ऑडियो वीडियो जो भी था, मिस अंडरस्टैंडिंग था, जो भी था उनका, उसको बराबर वायरल करते गए, यूट्यूब पर दिखाते गए, वायरल करते गए, जिसकी वजह से मालती चौहान डिप्रेशन में चले। तो दोस्तों थोड़ी सी खांसी आ रही, गले में खराश हो गया, जिसकी <laughs> वजह से मुझे कट करना पड़ा। तो दोस्तों बात करते हैं, अपनी पुरानी बात पे आते हैं, तो जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि विष्णु राज ही मेन दोषी है, जिसकी वजह से उसकी जमानत नहीं हो पा रही, क्योंकि अभी अर्जुन वर्मा को पता चला है मगर अर्जुन वर्मा अभी पकड़े नहीं गए, क्योंकि अर्जुन वर्मा का यूट्यूब पर कई लोगों ने वीडियो डाली है कि अर्जुन वर्मा का पता चल गया, अर्जुन वर्मा यहाँ छुपे हैं, अर्जुन वर्मा यहाँ छुपे, मगर अभी पुलिस के हाथ अर्जुन वर्मा नहीं आए। और काफ़ी लोग परेशान हैं, जो कहते हैं ना कि जो विष्णु राज है महीने का कम से कम पाँच से छः लाख कमाता था और मालती चौहान अलग कमाती थी, मतलब कुल मिला के उनके यहाँ कम से कम दस लाख मंथली आती थी कमाई, मगर उसकी माँ और बाप रोज का उनका काम था दूसरों की खेत में जाके मेहनत मजदूरी करना, तब खाना। तो विष्णु राज ने ना तो कहते हैं कि विष्णु राज एक अच्छा बेटा नहीं बन पाया, तो एक अच्छा पति कहाँ से बनेगा? अगर एक अच्छा बेटा बनता तो उसकी माँ मेहनत मजदूरी करती थी, जिसका बेटा इतना कमा रहा हो और माँ के लिए खाने के लिए एक रोटी नहीं मिलती थी, वो अपनी माँ का केयर नहीं करता था। आज वही माँ बाप विष्णुराज जब जेल में है, आज वही माँ बाप रो रहे हैं, तड़प रहे हैं कि मेरा बेटा आ जाए। तो कहते हैं ये बात सही कही गई कि पूत कपूत हो सकता है, मगर एक माँ कभी गलत नहीं हो सकती। माँ का प्यार हमेशा निर्छली होता, माँ अपने बेटे के लिए मतलब निस्वार्थ प्यार करती तो वो हकीकत है। तो उसकी माँ पूजा कर रही है और पूजा करवा रही हैं कि मेरा बेटा वापस आ जाए और जो भी मालती की आत्मा है उसको शांति मिले और विष्णु राज की बेल हो जाए। उन्होंने नारायण बलि की पूजा करवाई अपने घर में, सिर्फ़ इस वजह से कि मालती की आत्मा को शांति मिले और विष्णु राज की बेल हो जाए और विष्णु राज घर वापस आ जाए। तो जो विष्णु राज का यूट्यूब स्टूडियो था वो फिर से स्टार्ट हो जाए। बेशक अभी केस तो आगे चलता रहेगा, मगर उन्हें बेल पर ही घर आ जाए। ऐसा उनकी माँ का कहना है कि मैंने अपने बेटे को दो मंथ से देखा नहीं लगभग, तो मैं परेशान हूँ, क्योंकि जब वो मिलने जाती हैं तो उन्हें मिलने भी नहीं दिया जाता जेल में। वो जाती हैं मिलने के लिए, मगर वहाँ पे मिलने नहीं दिया जाता विष्णु राज से। और तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, इसमें मालती की, मालती ने खुद सुसाइड किया या फिर विष्णु राज ने किया, इसमें मेन कौन है, अर्जुन वर्मा या फिर विष्णु राज खुद? तो दोस्तों इस वीडियो को यही करते बंद और कल मिलते एक अच्छे से वीडियो में। और दोस्तों प्लीज़ अगर हो सके तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में कि क्या सही क्या गलत। और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो नया अपडेट पाने के।